नमस्कार मित्रों, Sarthak government job point YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तीन महत्वपूर्ण सूचनाएँ मिल रही हैं और तीन महत्वपूर्ण सूचनाएँ आपके प्रतियोगी जीवन के लिए बेहद महत्वपूर्ण हैं। आज सारा दिन सिर्फ जो है मतलब सूचनाओं को एकत्र करने में, आप लोगों के लिए प्रयास करने में ही गया है। तो जो चीज़ें आपके लिए भले के लिए हो जाएं, क्योंकि हमारे बहुत सारे भाई बहन जो है मतलब जब आज मैंने कमेंट देखे हैं रिजल्ट आदि को लेकर के बहुत ज़्यादा उत्सुक और परेशान भी हैं और उनके इस प्रकार के कमेंट जो है मतलब कहीं ना कहीं हमें भी व्यथित करते हैं। तो इस चीज़ के लिए प्रयत्न किया गया और एनआईसी में जो है मतलब फ़ोन करके इस बात के लिए जानकारी एकत्र करनी चाहिए हमने, और जो है उनसे पूछा गया जब, तो एनआईसी से इस बात के लिए जवाब मिला है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का जो रिजल्ट है टीजीटी और पीजीटी का, वो 26 तारीख को जारी किया जाएगा, 26 अक्टूबर इस तारीख को आपका रिजल्ट आएगा। इसके पहले रिजल्ट आने की संभावना वो कम ही है। तो एक ड्यू डेट हमें मिली है एनआईसी की तरफ से, बहुत प्रयत्न करने के बाद वार्ता हो पाई है। तो जो है मतलब इस बाबत जानकारी ली गई, बहुत ही गुप्त तरीके से और बहुत प्रयत्न करने के बाद ये चीज़ सामने आई है कि आप का जो रिजल्ट है वो 26 अक्टूबर को जो है वो जारी हो सकता है, जारी किया जाएगा, क्योंकि एनआईसी का जो मतलब सॉफ्टवेयर है जो verification आदि के लिए तैयार kiyajarha है वो अभी पूरी तरीके से प्रिपेयर नहीं हो पाया था, उनके सर्वर में ब्लिंच है, इस वजह से जो है मतलब वो एक्टिवेट नहीं कर पा रहे थे। लेकिन 26 अक्टूबर को आपका परिणाम वो जारी कर दिया जाएगा, ये एनआईसी का कहना है। ठीक है, दूसरी महत्वपूर्ण अपडेट जो है लोक सेवा आयोग से निकल करके आ रही है, एसडीआई की वैकेंसी के लिए जो खंड शिक्षा अधिकारी होते हैं, एसडीआई की वैकेंसी के लिए अधियाचन प्राप्त हो रहे हैं लोक सेवा आयोग को, और जो है मतलब आपको एसडीआई की भी वैकेंसी देखने के लिए मिल सकती है। लेकिन ये नई वैकेंसी आपको जो है दिसंबर माह या जनवरी माह में ही देखने के लिए मिलेगा। एलटी ग्रेड के विज्ञापन के लिए भी एक खुशखबरी ये है कि आपका एलटी ग्रेड का विज्ञापन नवंबर के द्वितीय सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। ये लोक सेवा आयोग ने स्पष्ट कर दिया है कि नवंबर के द्वितीय सप्ताह में एलटी ग्रेड का नया विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। ये आपकी जीत है, आपके इंतज़ार की जीत है। और तीसरी महत्वपूर्ण सूचना जो है, आज पीएनपी में जो वार्ता हुई है, सचिव महोदय ने स्पष्ट कर दिया है कि ओएमआर में जो है मतलब किसी भी प्रकार की अगर किसी विद्यार्थी ने गड़बड़ी की है तो वो स्वयं उसका जिम्मेदार है और उनके ओएमआर की जो है चेकिंग नहीं की जाएगी और उनका रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। अगर उन्होंने अनुक्रमांक में या विषय में या किसी तरीके की गड़बड़ी कर दी है तो वो उनके उसके लिए स्वयं जिम्मेदार हैं। तो ये आपके लिए एक जो है मतलब डिसएडवांटेज है और आप जो है मतलब गलतियाँ किए हैं तो आप पे गलतियाँ भारी पड़ सकती हैं। और मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, ऑनलाइन verification के लिए समस्त प्रक्रिया वो पूरी की जा चुकी है, सॉफ्टवेयर तैयार किया जा चुका है। बस उस सॉफ्टवेयर को जो है सिस्टम में अपडेट करना है और जो है उसके बाद आपका रिजल्ट आने के बाद तत्काल विज्ञप्ति जारी हो जाएगी। विज्ञप्ति जारी होने के बाद आप अपने डॉक्यूमेंट का ऑनलाइन verification हेतु अपलोडिंग करेंगे। उसके बाद जो है आपकी ऑनलाइन verification प्रक्रिया वो 10 से 12 नवंबर तक कंप्लीट की जाएगी। 10 से 12 नवंबर तक ये सूचना प्राप्त हो गई है। 10 से 12 नवंबर तक आपकी ये verification की प्रक्रिया चलेगी। उसके बाद आपका फ़ाइल बना करके और जो है आपके समस्त दस्तावेजों का फ़ाइल बना करके जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय को सेंड किया जाएगा और वहाँ से verification कंप्लीट होने के बाद आपको नियुक्ति प्रदान कर दी जाएगी। आपका पैनल जो है कॉलेजों में भेज दिया जाएगा और आप कॉलेजों में अंतिम रूप से जा कर के ज्वाइन कर लेंगे। ये सारी महत्वपूर्ण अपडेट निकल करके आई थी, इस वजह से मतलब जो है हमने सोचा कि आपको अपडेट कर देना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि बहुत सारे भाई बहन हमारे जो है परेशान हैं और बहुत सारे भाई बहन को परेशान होने का जाहिर सी बात है दायित्व भी बनता है। और जो मतलब जो चीज़ें आप लोग जिस रिज़ल्ट के लिए परेशान हैं, जितना प्रयत्न आप कर रहे हैं कि रिज़ल्ट आपका आ जाए, उतना ही प्रयत्न हम भी कर रहे हैं कि हम भी अपने भाई बहनों को खुशखबरी दे सकें, हम भी उन्हें बता सकें, हम भी उन्हें चयनित होते हुए देख सकें कि मतलब उनके चेहरे की मुस्कान कैसी होती है, उनकी खुशी कैसी होती है। क्योंकि प्रवक्ता के रिजल्ट आने के बाद बहुत सारे विद्यार्थियों ने, बहुत सारे भाई बहनों ने फ़ोन किया और उनकी खुशी देखते ही बनती थी। बहुत मन को संतुष्टि मिलती है जब आप खुशी होते हो तो। तो लेकिन एक चीज़ मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, एलटी ग्रेड वगैरह की और जो सुपर टेट की बहुत ही लंबी वैकेंसी आ रही है। आप तत्काल तैयारियों में लग जाइए। जो विद्यार्थी कम क्वेश्चन है टीजीटी में, तो मतलब वो तत्काल तैयारियों में लग जाएं। सत्तानवे इक्कीस इकतालीस तेरह पचासी ये हमारा चैनल का व्हाट्सअप नंबर है। आप इस पर व्हाट्सअप करके अपनी समस्याओं का निदान प्राप्त कर सकते हैं। आप इस पर व्हाट्सअप करके टेक्स्ट बुक से बने हुए उत्कृष्ट मटेरियल, स्टडी मटेरियल प्राप्त कर सकते हैं। आपको जो है उस स्टडी मटेरियल के अलावा और भी कुछ पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप उसी स्टडी मटेरियल से एग्ज़ाम को हिट कर सकते हैं और 120 प्लस का स्कोर करके आ सकते हैं TGT, PGT, TET, super TET, LT और केवीएस आदि की वैकेंसियों में। तो अपडेट अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, सीट में इनको वृद्धि तो करनी पड़ेगी, पीछे पड़ गए हैं, सीट इनसे बढ़वा करके ही मानेंगे और नया विज्ञापन ले के मानेंगे। आप इसके लिए निश्चिंत रहिए, बिल्कुल भी हम लोग लगे हुए हैं और उस चीज़ को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, कंफर्म कर लेंगे। इनको सीट भी बढ़ानी पड़ेगी, इनको नया विज्ञापन भी देना पड़ेगा और स्पष्ट करना पड़ेगा इकतीस अक्टूबर के बाद। इनको इसके पहले विज्ञाप विज्ञप्ति जारी करके बताना पड़ेगा कि किस कैटेगरी में, किस विषय में कितने पद बढ़ाए गए हैं। ये हम लोग पीछे पड़ गए हैं, बढ़वा कर मानेंगे, है ना। तो सार्थक प्रयत्न है आप लोगों के लिए, सटीक, सार्थक और सत्य सूचनाएं प्राप्त करने के लिए चैनल से जुड़ जाइए। और जो है मतलब अब हम सुपर टेट की क्लास भी स्टार्ट करेंगे, लेकिन आपके टीजीटी के परिणाम के बाद।
क्योंकि टीजीटी के परिणाम के बाद स्टार्ट करेंगे तो बहुत सारे भाई बहन भी इस पर जुड़ सकेंगे, उनको भी लाभ होगा। अभी तो वो रिजल्ट की ही खुमारी में खोए हुए हैं। तो रिजल्ट आपका जो है छत्तीस छब्बीस अक्टूबर से आने की संभावना जो है एनआईसी ने बता दिया है कि 26 अक्टूबर तक जारी कर दिया जाएगा। मतलब 26 अक्टूबर के अंदर कभी भी जारी कर दिया जाएगा। जब भी उनकी टेक्निकल फॉल्ट्स जो है मतलब सॉल्व हो जाएगी, तुरंत आपका रिजल्ट अपलोड कर दिया जाएगा, उसके लिए परेशान ना हो। धन्यवाद, आप सभी का दिन शुभ हो।